हेई गाइज वेलकम इन माई चैनल रानिकेज मुलक सो गाइज कैसे हो आप लोग लेट्स गो आज हम लोग जाने वारे हैं महाननदा पली और मैं दिखाने वाली हूं आपको माला डाउन रेगे कॉलेनी इस पंडाल्स दुर्गापुजा में कितने अच्छे बने हैं जैसा कि इस वार यहां मिसर का पीरामिट बनाया गया है स्टो के काफी डरावना यहां काफी ड्रावने ड्रावने reply आफने संव डाल है जिसे कि आपको बहुत मज़ा आने वाला है मैंने तो बहुत इंजॉय किया है जू मैं ने सूचाए पको रोब्त ऌशा फाशा अपना छूसी आप लोगों को भी दिखाया जाए पंडाल तो आप देख सकते हो मिसर का पिरामिड है उसके बाहर ये कैमल है और कैमल को जंजीर के अंदर रखा गया है बहुत सारे लोग है तो यहां बहुत ज्यादा साइकलोन आने वाला इस कारण से लोग चौत ही और पच्चमी से ही यहा साल में और पंडाल रेडी भी हो चुका है बिल्कुल हमने लाइग तो मैंने कुछ फोटो सूट्स भी किये पैमल के साथ आप देख सकते हो पीछे जो कुछ मूरती रखे हुए है वह जिप्त में जो जिस तरह से मूरती बनाया जाता है सेम तो सेम उसको कॉपी किया गया है और काफी बहतरीन है अंदर अब हम लोग जब चाहेंगे तो आपको दिखाती हो कि कितना हजीब सा ये देखे आगे का ये थीम है उसमें बड़ा सा ये बनाया गया है और दिवारों पेज तरह से पिक्चर उपेरे गया है काफी खुब सुबत लग रहा है ये और कॉर्णर अब देख सकते हो कितने अजीब अजीब धंके मूर्ती बनाये गया है और लाइटिंग भी रेड रेड टाइप का किया गया है जिससे काफी ड्राबना थीम आ रहा है और साइड साइड कॉर्णर में मकड़ी के जाने में लेगे हुए है और ये रहा राच्छ डेविल है य आप दूस्त dalis हिए जो सेंटर है जहां डेवी मा का मुर्ती रखा गया है जिप्ट में ये उपर एक खुझत खूब सूरस साथीन बनाया गया है ये रही prawिमा तो जै LED गमाना ये साइड में कुछ बनाया गया है उसके उ er जो째 ये इस तरह का और लाइव मिल सकते हो लगाया गया है उसमें फोटोज आते हैं लिडियो आते हैं और vehicle और अधिम आधा है आपके वह तो है कि यहां करें में स्टार हैं लाइट हैं और बिच में अचानक से उसमें aliens आजाते हैं जो कि काफी देखने में इंट्रेस्टिंग लगा बच्चों को तो काफी पसंद आया वह दो मैं आपको दिखाती हूं जब alien आता है तो मैं आपको दिखाऊंगी जरूर तो यह देखे alien आ चुका है और यह alien काफी खुबसूरत है यह भी गर्मा का दर्श प्रफ्ट का है थीम वो बिल्कुल परफेक्ट लगे यहां तो अब हम लोग बाहर निकल रहा है एक्सिट हो रहा है तो यह देखे इधर से इक्सिट है और एक्सिक्ट के टाइम भी बहुत सारे इस तरह के मूर्तीज बने हुए हैं जो कि काफी ढ्राबने लग रहे हैं बत और इसनल लग रहा है जाइस बहुत सारे बैट्स हैं जो दिवाल पे चिपके हुए हैं बहुत सारे मकडी है वह भी दिवाल पे लगी हुई है और इस तरह से मैंने बहुत इंज्वाई किया तो मैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू में आपको दिखाऊंगी दूसरा पंडाल इस तरह से मैंने हर पंडाल का एक एक पार्ट करके बनाया है ताकि आप अलग अलग अच्छे से सारे पंडाल को डीटेल में देख पाऊ अधर्वाइज मैं सारे जब एक एक वीडियो में डाल देती हूं तो वह ठीक से देखने पाते हैं कुझे बहुत जादा कट करना पड़ता है इसलिए मैं पार्ट बाई पार्ट करके बना रही हूं तो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट कीजेगा थैंकि शो मच फॉर वाचिंग और वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करें गाइस थैंकि शो मच फॉर वाचिं मिलते हैं फिर नेक्स प्यात वे